नमस्कार मैं हूं दर में इंदर आप देख रहे हैं ओनलाइन उजिंडिया नवाब मलीक माराश्य सरकार में मंत्री उन्होंने समीर वान खेड़े वो एनसीबी का अधिकारी जिसने सारुखान के बेटे आरेन खान को गरफतार करवाया उसकी पूरी जनम कुंडली खंगाल करके रख दिया है पूरी जनम कुंडली पूरा कच्चा चिठा लोगे सामने डाल दिया है एक चिठी उन्होंने आज रिलिस की और इस चिठी के अंदर उन्होंने 26 आरोप लगाए है लेकिन 26 आरोप में किस तरह से मुसल्मानों को नंबर वन पर टार्गेट किया है करीब 33 हिजदी मुसल्मान जो है वो इसमें टार्गेट में थे समीर वान खेड़े के बेहाद दिल्चस खुलासा हुआ है यह आपको बताएंगे उन्होंने यह आप देखे ट्वीट आप देखे नवाब मली का ट्वीट है यह 9 बज करके 49 मिनट पर 26 अक्टूबर को पहला ट्वीट उन्होंने किया और इस ट्वीट में 4 परने की चिठी उन्होंने इसका खुलासा किया और सबसे बड़ी बाद यह है कि सुबा उन्होंने ट्वीट किया था 49 पर 26 अक्टूबर को और उसके बाद में शाम को 4 बज करके 13 मिनट पर फिर से उन्होंने ट्वीट करते में का है कि मैं NCB के DG को इस चिठी को भेज रहा हूं एक जिमेदार नागरिक होने के नाते ताक रहे हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि जो 26 आरोप इस चिठी में लगाए गये हैं उसमें से 73 मुसल्मान है आखिरकार इसके पीछे क्या वोज़े हैं यह भी आप समझे सबसे पहले आप ही देखिए चिठी का पहला पन्ना है पहला पन्ना चिठी का आप देखिए और एक मुंबई के अंदर उसे पहले को काम कर रहा होगा लगिन दो साल से इस वेक्ति ने काया अपना नाम नहीं बता है इसने अग्यात है और और इसने काया कि मैं दो साल से मुंबई में कारियरत हूँ अब इसने जो नाम बताए हैं पहले नमबर पर सबसे नीचे आप इसी पन्ने पर सबसे नीचे आप देखिए केस नमबर 16 बटे 2020 इसमें करन अरोडा है करन अरोडा है एक हिंदू नाम आप समझ लीजे इसके साथ मे हैं और इसमें कुछ मुस्लिम नाम इसमें भी हैं लेकिन ये 26 नाम में से मोटे तोर पर अगर आप देखेंगे तो इसमें दो केवल नाइजीरियन हैं दो हिंदू हैं एक इसाई हैं और दो अध्यात हैं 26 में से 19 नाम जो हैं वो मुसल्मान हैं मुसलिम नाम है और उनको जो आपको पर्दर पर्द इसमें जो नाम दिये गये हैं वो आपको बता रहा हूँ डिटेल में अगर आपको बताऊंगा तो बहुत लंबा समय लग जाएगा डィٹेल के लिए आप अपने फोन के स्क्रीन को पोज करके वीडियो को पोज करके वीडियो को रोब करके आप आराम से पूरी चिठी पढ़ सकते हैं एक एक करके मैं आपको शोर्ट डीटेल में इसका नाम बता रहा हूं केस नमबर दो, तीन बटे 2021 इसमें समीर खान है समीर खान को जूटे केस में अरेश्ट किया गया 200 किलो ग्राम तमाखू को गांझा करके दिखाय गया यह सब कुछ जो खेल चल रहा था कि उसके पास में तमाखू था उसको गांझा करके बता दिया ये 3 बटे 2021 उसने केस के नाम दिये है और जिसको फजाय गया है उसका नाम भी दिया गया है मुसलिम है जादकतर मुसलिम है 19 नाम जो है वो सामने आ रहे है 26 में से तीसरा केस आप देखे तीसरे नमबर पर केस नमबर 6 बटे 2021 मुहमद नजीम खान के घर पर आसिस रंजन ने आयो ने 61 गिराम मेफ ड्रोन को MD को रख करके उसे जूटा केस बनाया और उसको जेल में डाल दिया ये देख लिए जब चोथे नमबर पर 9 बटे 2021 मुहमद बिलाल को 136 गिराम MD रख करके जूटा केस बनाया और उसे जेल में डाल दिया पाचवे नमबर पर 18 बटे 2021 अमजद असलम सेख के घर पर आसिस रंजन आयो ने 64 गिराम MD रख करके उस पर जूटा केस बनाया और उसको जेल में डाल दिया केस नमबर 24 बटे 2021 छेटे नमबर पर है ये शाबाद बटला के घर पर सिपाई PD मोरेने समीर के कहने पर ड्रग्स प्लायर आदिल उसमानी से 60 गिराम MD रख करके उसे जूटा केस बनाया और उसको जेल में डाल दिया एक ही पेटरन है कि थोड़ा सा MD जो है वो किसी के घर पर रखो 50 गिराम 20 गिराम 30 गिराम 60 गिराम और उस पर केस बनाओ केस बना करके उसको जेल में डाल दो वो पूरी उमर भार उसका परिवार उसके परिस्तेदार कभी साबित नहीं कर पाएंगे कि हमारा बच्चा ड्रग्स नहीं लेता था हमारा जो पती था बेटा था वो कभी साबित नहीं कर पाएंगे कि हाँ ये ड्रग्स केस में इन्वोल नहीं था ये गलत काम नहीं करता और सबसे बड़ी बात ये नाम ये मुसल्मान क्यों हैं ये सारे के सारे नाम मुसल्मान क्यों हैं ये आप देखें साथवे नमबर पर केस नमबर 27 बटे 2021 अब्दुलकाबीर वे नजिया सेख के घर पर 52 वे 54 ग्राम MD रखकर के दोनों को जेल में डाल दिया आठवे नमबर पर 28 बटे 2021 इमरान के घर पर आसिस रंजन आयो ने 57 ग्राम MD रखकर के केस बनाया जेल में डाल दिया एक ही पेटरन है सब में नोवे नमबर पर आप ये देखें केस नमबर 29 बटे 2021 केनित के घर पर 200 गिराम MD रख करके उसको केस बनाया और उसको जेल में डाल दिया ये इसाई जो है वो नाम से समझ में आ रहे हैं आप दस्वे नमबर पर इसमें देखें 30 बटे 2021 केस है और इसमें अंसारी समरुद्दीन के घर पर 55 गिराम MD रख करके उसको केस बनाया जेल में डाल दिया उसके बाद में 11 नमबर पर केस नमबर 31 बटे 2021 चिकुडी पिटर नाइजीरियन को 22 गिराम कोकीन वेच 260 गिराम चरस रख करके जूटा केस बनाया जेल में डाल दिया यह नाइजीरियन को भी नहीं बखसा यह आप देखिए 12 नमबर पर 32 बटे 2021 अब्दुल गफार कुरेशी के घर पर 52 गिराम MD रख करके जूटा केस बनाया और उसे जेल में डाल दिया 13 नमबर पर 33 बटे 2021 सोयन हैदर खान के घर पर 1.2 ग्राम MD और 17 बोटल्स LSD रख करके उस पर जूटा केस बनाया उसके घर से 17 लाख रुपए नगद मिले थे NCB की टीम ने समीर के कहने पर 9 लाख रुपए केस में दिखाए बाकी आपस में बाट लिए ना केवल जो है उसको फसाया उसको जेल में डाला ये जो है सोयन हैदर खान है केस नंबर है 33 बटे 2021 तेरवे नंबर पर इसकी डिटेल है उसके घर से 17 लाख रुपए जो है वो भी लूट लिए और 17 लाख में से 9 लाख रुपए जो है केस में दिखा दिये और बाकी के 8 लाख रुपए जो है वो आपस में बाट लिए ये देखे किस तरह से सब कुछ हो हम हो रहा है चोदवे नंबर पर आप देखिए केस नंबर 40 बटे 2021 समीर सुलेमान सना सर्फा कुरेशी को आसिस रंजन आयो ने विसव विजे सिंग सुप्रिडेंट के कहने पर इनके घर पर जो है वो 50 गिराम वे 60 गिराम एमडी रख करके जूटा केस बनाया और इन्हें भी जेल में डाल दिया इनके घर से 25 लाख रुपए सोने के आभूशन गाइब किये कंप्लेंट होने पर समीर ने मामला रफा दाफा कर दिया आप ये बताईए कि समीर सुलेमान है समीर सुलेमान का केस है 40 बटे 2021 और एन्सी बी को खुलासा करना चाहिए कि हाँ 40 बटे 2021 में समीर सुलेमान का केस दर्ज है या नहीं है ये केस का नंबर होता है और सबसे बड़ी बात ये कि इसको ना केवल फसाया जेल में डाल दिया बलकि इसकी गर से 25 लाख रुपए और गहने जो है उस पर हाथ साफ कर लिया कंप्लेंड हुई सिकायत हुई उसके बाद में मामला रफा दफा कर दिया सोच रहें आप आपको जेल में भी डालेंगे आपके परिवार को फसाएंगे भी बदनाम भी करेंगे और आपके घर को लूट भी लेंगे ये कौन सा तंतर चल रहा है ये कोई प्लिस अधिकारी का काम नहीं है ये तो गुंड़ा ही हो रही है इसको लिया में पंद्रवे नंबर पर आप देखिए 44 बटे 2021 सिकंदर हुसेन सज्जात के घरप से जो है वो 12 बोतल कोडीन खासी के सीरप वे कुछ मात्रा में गांजा वे एमडी मिला था लेकिन सिपाई विश्णू मेरा ने समीर वान खेड़े के कहने पर दो कार्टून कोडीन खासी के स केस बनाया और उसे जेल में डाल दिया बहन के पास विश्णू सिपाई ने जो है वो दो कार्टून ले जाते वे एक वीडियो बनाया कोई उसे पुकार सुन नहीं रहा है यह देखिए खासी की सीरप को भी जो है वो ड्रस गांजे के साथ में जोड दिया यह सब कुछ हो सब्सक्राइब केस नंबर आप देखिए केस नंबर 49 बटे 2021 एसान सज्जाद के घर पर 52 ग्राम एमडी रखकर के केस बनाया जेल में डाल दिया सत्रा नंबर पर केस नंबर 51 बटे 2021 सोहल सेख के घर पर 62 ग्राम एमडी रखकर के जोटा केस बनाया जेल में डाल दिया अठारवे नंबर पर केस नंबर 60 बटे 2021 फाहद सलीम कुरेशी के घर पर 60 ग्राम एमडी रखकर के केस बनाया जेल में डाल दिया 19 नमबर पर केस नमबर 63 बटे 2021 मोहमद असलीज सेख के घर पर 57 ग्राम M.D. रखकर के केस बनाया जेल में डाल दिया 20 वे नमबर पर केस नमबर 31 बटे 2021 में समीर मुक्तार सायद के घर पर 200 ग्राम चरस मिला था कैसे जो है सब कुछ खेल होता है कि 200 ग्राम से केस मसबूत नहीं बनेगा ज्यादा बनाईए यह सब कुछ हो रहा है अब उसके बाद में देखिए आप 2100 नंबर पर 77 बटे 2021 एक नाइजीरियन नागरिक को मानखुर्द से पकड़ा उसके पास से कोई ड्रक्स नहीं मिली लेक एक नाइजीरियन नागरिक को खाकर से पकड़ा और उसके बाद उसके कोई ड्रक्स नहीं मिली लेकिन समीर वानखेडे ने 60 ग्राम एमडी पकड़ करके उसको जूटा केस बना करके जेल में डाल दिया 23 नमबर पर 88 बटे 2021 एक मुझरिम को पकड़ा और उसे जेल में डाल दिया और इस दोरान जो है वो गुझरात का रहने वाला था उसके बैंक का पिन NCV के अधिकारी ने ले लिया और समीर के कहने पर उस मुझरिम को जेल भेजने के बाद उसके डेबिट काड़ का इस्तमौ करके रुपे 40,000 रुपे निकाल लिया गुझरात के लोगों को भी नी छोड़ा गुझरात के लोग भी धान दीजिए गुझरात का एक वेक्ति पकड़ा है इसने और उस पर जो है ये अग्यात है इसका नाम नहीं दिया है उसको पकड़ा उसको पकड़ने बाद जेल आने का काम किया है यह 24 नंबर पर है इसको आप पड़ सकते हैं यह देखे 25 नंबर पर एंसे भी को गोवा में परसाद वाद के के घर पर 17 ग्राम एलस्टी सिपाई रेड़ी ने रख करके नकली केस बना करके उसे जेल में भीजा 26 नंबर पर बिग बोस में भाग लेने वा 26 आरोप है और 26 आरोप में जादतर मुसल्मान है आप सोच करके देखे जब हम खबर पड़ते हैं जब हम टीवी में देखते हैं अखबार में देखते हैं कि फला जहेंपर जो है वो मुसल्मान वहाँ पर पकड़ा गया फला जहेंपर वो मुसल्मान जो है उसके रेली स्ट है और जो आरोप लगाए गए है वो आरोप बड़े गंबीर है इस खबर को जादा ज़दा शेर करिए ताकि लोगों पता चले कि कैसे यह अगर यह सच है हम फिर कह रहे हैं कि अभी हम इसकी पुष्टी नहीं कर सकते हैं केवल यह मंत्री साहब ने जो है यह चिठी जारी की ह है और महानाश्चर के मंत्री है नवाब मलिक बड़ी कद्दावर मंत्री है और उन्होंने कुछ कहा है तो वाकशी यह बड़ी कबर बनती है ताकि लोगों तक साच पहुंचे और इस ख़बर को लेकर इस वीडियो को लेकर आपको जो भी राय हो निचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जिरूर दे और इस तरह की तमाम ख़बरों के लिए ओलाइन उजिए सब्सक्राइब करें साथ में जो बैल आइकन है घंटी उसको